एपोधा अपने कही ना कही तो देखाई होगा यूगि बारिश के टाइम में एपोधा गार्डन में खेतों में और सड़क के आसपास देखनों को मिल जाते है और इस पोधे को हम unwanted घास समझ के खर्पतपार समझ के इसको निकाल देते हैं लेकिन क्या आप चानती हो इस पोध अगर आप बहुती जदा मीठा खाते हो जिसकी वज़े से अगर आपके दात बहुती कमजोर हो चुके हैं दात कमजोर होने की वज़े से दातों का हिलना दातों का दर इन सभी प्रोब्लेम्स को खतम करने के लिए आप अपमार का यूश कर सकते हो आप पासे साथ ताजे अ कुछी मिठ्स के अंदर अपनोटिस करोगे जो आपका दात क NORM ł façon कर दाएगा इस प्रेट को कंटिनू करने से अपनोटिस करोगे जो आपका दात कमजोर था जो आपका कर दात के लिए भी आप अप मार्क fantas doet क्яться सकते हू, अपमार के ताजी दंडी से, अप डातों को ना स्टार्ट करें, dismiss करूए only 10-15 दिन के अंदर ही, जो आपके दात के अंदर किडा लगा था, वो पूरी तरह से खटम हो जाएगा, दात के अंदर किडा लगने की वज़़े से, जो आपके दातों में sensation होता था वो भी पूरी तरह से खतम हो जाएगा अगर आप daily morning अपमार का दातों करते हो तो आपको दातों से जुड़ी जीत्ते भी तरह की problem से वो सभी तरह की problem से खतम करता है जैसे हमने आगे बात कि कि जो अपमार का पोदा है वो उली बारिश की टाम ही देखनी को मिलता है तो अगर आप इसके पूरे सा लाब उठाना चाहते हो तो जो अपमार की पंचाक है इस अपमार की जड़ उसकी टेहनिया उसके पत्ते फूल और उसके बीच इन पासों चीजों को अपच्छाओं में सुखा के उसको इमाम दस्ते से कूट ले उसका पावडर बना ले अगर आप डेली मॉनिक तूथपेस की जगा पे अपमार की पावडर का एज़ा दंतमंजन यूज़ करते हो तो आप जब तक जिन्दावर होगे तब तक आपको दातों से जूड़ी कोई भी तरह की प्रोब्लम नहीं होगी अगर ये आपको मेरी वीडियो यूसफूल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें मेरी वीडियो को शेर करें तो मेरी चलतकर सब्सक्राइब करें आज केले इतना ही मिलते नेक्स वुडियो में तप्तो केले तन्युवादु